तो हमारा अगला टॉपिक है The story of transport. ठीक है, तो हम लोग को जानना है कि ट्रांसपोर्टेशन का जो सिस्टम है, जो कि आज हम लोग कार बस बाइक चलाते हैं, वो कैसे कैसे डेवलप हुआ। ओके, तो सबसे पहले एंशिएंट टाइम में जब ऐसा कुछ भी नहीं था, कार बस के नाम का वो लोग कुछ जानते भी नहीं थे, तब वो लोग कैसे ट्रैवल करते थे? या तो अपने पैर पे खुद ट्रैवल करते थे, अपने सामान को खुद कैरी करते थे, या फिर अगर एक्स्ट्रा कुछ वज़न उनके ऊपर होता था तो वो जानवरों से कैरी करवाते थे। इस फोटो में आप देख सकते हैं। तो एनिमल्स और खुद वो लोग अपना सामान या अपने आप को one place to another place move करते थे। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद चक्के का आविष्कार हो गया। ठीक है, तो चक्के के आविष्कार के बाद थोड़ी सी ज़िंदगी उनकी बदल गई और थोड़ा सा आसान उनको काम पड़ने लगा। क्यों पड़ने लगा? क्योंकि उसके बाद बुलॉक कार्ट्स आ गई और बाइसाइकिल, बाइसाइकिल साइकिल जो आप चलाते हैं वो बहुत मेन सोर्स बन गया उस समय transport का। ठीक है, मतलब किसी आदमी को सिंगल या डबल जाना है, भले अब आज के जैसे साइकिल तो उस टाइम नहीं बनती थी, पर फिर भी मतलब उस पर दो आदमी जा सकते थे प्रॉपरली। और बुलॉक कार्ट में वो लोग आराम से अपना सामान एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवल करा पाते थे। उसके बाद क्या हुआ, नाइनटीन सेंचुरी जब स्टार्ट हुई तो उस टाइम स्टीम इंजन का आविष्कार हुआ। स्टीम इंजन किस चीज़ पे चलता था? कोल पे, कोयले पे चलता है, कोयले को यूज़ करता है स्टीम इंजन। पुरानी पुरानी ट्रेन देखे होंगे आप लोग, इसमें से बहुत धुआँ निकलती है, मूवीज़ वूवीज़ में देखे होंगे, रियलिटी में तो नहीं देखे होंगे। उसके बाद तो उसमें क्या होता था, ये जो स्टीम इंजन है उसको हम लोग एक्सटर्नल कंबशन इंजन के नाम से जानते हैं। ठीक है, इस एक्सटर्नल कंबशन इंजन का मतलब है कि हम लोग एक्सटर्नली उसमें फ्यूल डाल रहे हैं। जैसे कि एग्जांपल आप ले लीजिए, आज के समय आप बाइक चलाते हैं, ठीक है, आप पेट्रोल पंप पे भरा दिए टंकी में फ्यूल, उसके बाद इंजन ऑटोमेटिक अपना जितना उसको फ्यूल की नीड होती है वो फ्यूल लेते चला जाता है। ये तो नहीं ना होता कि आपको टंकी से अब एक एक ड्रॉप डालना होता है इंजन में, बस वही चीज़। लेकिन उसका उल्टा चीज़ था यहाँ पे। यहाँ पे जो कोल था वो हम लोग को टाइम टू टाइम खुद से डालना पड़ता था इंजन में, ताकि वो बर्न हो और हमें एनर्जी मिले उससे। तो उस टाइम जो स्टीम इंजन के ट्रेन्स थे, स्टीम शिप्स थे, इंजन जो है, इंजन मशीन को यहाँ पे वही मोटर को कहा गया है, जो कार, जो इंजन कार में होता है, बाइक में होता है, उस इंजन का नाम है। यहाँ पे ट्रेन वाले इंजन का नाम नहीं है। खैर इंजन पूरा वही चीज़ होता है, पर यहाँ हम लोग उस बेसिक इंजन की बात करें तो उसी को ट्रेन में यूज़ किया गया और शिप्स में यूज़ किया गया। उससे क्या हुआ, पहले जो बुलॉक कार्ट से हम लोग सामान लाते थे उससे ज़्यादा सामान हम एक बार में कैरी करने लगे। पहले साइकिल पे जो दो आदमी जाते थे वो आज ट्रेन पे दस आदमी जा रहे हैं साथ में। तो ये थोड़ा और इजी बना दिया उस चीज़ को। उसके बाद क्या हुआ, समय पास करता गया और नाइनटीन सेंचुरी के मिड में आके, नाइनटीन सेंचुरी जब आधा बीत गया, ठीक है, उस टाइम हम लोग देखे कि उसके बाद हम लोग को इंटरनल कंबशन इंजन मिलना शुरू हो गए। इंटरनल कंबशन इंजन वही चीज़ जो मैंने आपको समझाया, आपके बाइक की इंजन, आपके कार की इंजन, जिसमें आप टंकी एक बार फुल करा लेते हो, टंकी में सौ रुपये का पेट्रोल डला लेते हो, तो इंजन में ड्रॉप बाय ड्रॉप आपको डालने की ज़रूरत नहीं होती है। वही चीज़ तो इंटरनल कंबशन इंजन का आविष्कार हुआ। तो ये याद रखिएगा कि स्टीम इंजन को एक्सटर्नल कंबशन इंजन के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद, उसी के बाद ऑटोमोबाइल्स के आविष्कार होने शुरू हो गए, क्योंकि इंटरनल कंबशन इंजन ऐसा एक सिस्टम हम लोग डेवलप कर लिए जो कि हमारे मीन्स ऑफ transport को बनाने में बहुत आसानी बना रहा था, ठीक है। तो उससे हम लोगों ने वापस शुरू कर दिया क्या बनाना, यही कार, बस, ट्रक, ये सारे कुछ उसमें क्या यूज़ होते हैं, इंटरनल कंबशन इंजन यूज़ होते हैं। और उसमें फ्यूल के रूप में क्या यूज़ होता है, पेट्रोल और डीजल। और याद रखिएगा कि एक्सटर्नल कंबशन इंजन जिसको स्टीम इंजन कहा गया उसमें कोयला यूज़ होता है। तो ये दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। उसके बाद क्या हुआ कि ट्वेंटी सेंचुरी जब स्टार्ट हुआ उसके बाद धीरे धीरे हम और डेवलप किए। उसके बाद हम लोगों ने बहुत अलग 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 तरह के transport सिस्टम बनाए, जैसे कि एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, अब इलेक्ट्रिक ट्रेन आ रहा है, अब मैक्सिमम पैसेंजर ट्रेन जो चलती है या वंदे भारत जो नई ट्रेन हमारी आई है, जितने भी अब आगे के ये मेट्रो बन मेट्रोज़ बनते हैं, ये सारे इलेक्ट्रिसिटी पे चलते हैं। तो इलेक्ट्रिसिटी पे शिफ्ट हो गए हम लोग ट्वेंटी सेंचुरी के स्टार्टिंग में। अब इलेक्ट्रिक कार्स भी आ रहे हैं इनफैक्ट। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं, आगे का टॉपिक है डिस्टेंस, ठीक है। तो डिस्टेंस बेसिक चीज़ है एक, कोई भी एक जगह से दूसरे जगह आप जाते हैं और उसके बीच में, जैसे आप ए पे हैं और आप बी तक गए, तो उसके बीच में आपने, एक सेकेंड, ए पे हैं और आप बी पे गए तो उसके बीच में आपने जो जगह कवर की उसको डिस्टेंस कहा जाता है। जैसे आप अपने घर से अपने स्कूल जाते हैं तो उसके बीच में कितना डिस्टेंस है, हो सकता है दो किलोमीटर हो, तीन किलोमीटर हो, तो किलोमीटर में आप लोग मेज़र करते हैं उस चीज़ को डिस्टेंस, ठीक है, उसी को डिस्टेंस कहते हैं। अब आगे है मेज़रमेंट। तो मेज़रमेंट क्या होता है? मेज़रमेंट जैसे आप एक दो एक किलोमीटर बोलते हो, दो किलोमीटर बोलते हो, स्केल से आप पंद्रह सेंटीमीटर की लाइन खींचते हो, ये सारे चीज़ जो हैं वो मेज़रमेंट के अंदर आते हैं। तो मेज़रमेंट क्या है और क्यों ज़रूरी है, ये चीज़ आपको समझ आ गया होगा। अगर बाय the way देखिए, इसका और अच्छे से इम्पोर्टेंस मैं समझा देता हूँ। आप एक कपड़े के दुकान पे गए और कपड़े के दुकान पे जाके बोले मुझे लाल वाला कपड़ा चाहिए, मुझे अपना शर्ट सिलवाना है, तो दुकानदार पूछेगा कि कितने मीटर का कपड़ा चाहिए। लेकिन आप बोलेंगे कि मुझे ये सब नहीं पता, मुझे बस कपड़ा चाहिए, तो बाय the way वो दो मीटर दे दिया, एक मीटर दे दिया, आपको घर जाके छोटा पड़ गया। तो उसके लिए आपको मेज़रमेंट जानना ज़रूरी है कि आपको कितना कोई चीज़ चाहिए। दूध चाहिए आपको, एक लीटर चाहिए, आधा लीटर चाहिए, आपको नहीं पता, बस दूध चाहिए, तो दुकानदार क्या देगा आपको, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस है डे टू डे लाइफ में मेज़रमेंट का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। अब हम लोग आते हैं स्टैंडर्ड यूनिट, जिसको एसआई यूनिट हिंदी में कहा जाता है। तो जब एसआई यूनिट के नाम का कुछ नहीं था तो हम लोग बेसिकली क्या यूज़ करते थे मेज़र करने के लिए, ये देखिए आप, Hand span, forearm length, ठीक है, और फुट स्टेप। जैसे ये देखे होंगे आज भी किसान लोग जो खेत नापते हैं, अगर कभी आप लोग देखे होंगे ये चीज़, तो वो लोग कदम से नापते हैं। वो लोग बढ़ते चले जाते हैं, बढ़ते चले जाते हैं, यहाँ से इतना कदम है, यहाँ से इतना कदम है, ये चीज़ बताते हैं, ठीक है। आज भी आप अपने स्कूल की बेंच नापते हैं, एक बित्ता दो बित्ता, ऐसे हाथ को ऐसे ऐसे बढ़ा बढ़ा के नापते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो पहले ही जब एसआई यूनिट नहीं था तब यही सब सिस्टम यूज़ किया जाता था। तो ऐसे इस सिस्टम में क्या गड़बड़ी थी जो एसआई यूनिट बनाना पड़ा, अब ये हम लोग जानते हैं। अब इस सिस्टम में ऐसे गड़बड़ी तो कुछ नहीं थी, मेज़रमेंट अच्छा खासा आ रहा था, पर प्रॉब्लम ये था जैसे कि कोई एक 18 साल का आदमी, मतलब एक 18 साल का बच्चा और एक 30 साल का आदमी, दोनों जन अगर एक ही जगह, मतलब एक बड़ा सा लकड़ी का बेंच है, उसको अगर मेज़र कर रहे हैं तो एक 30 साल के आदमी पाँच बित, पाँच हैंड स्पैन में, पाँच बित्ता में उस चीज़ को नाप देता है, पर एक छोटे बच्चे का हाथ थोड़ा छोटा होता है और उसको छः लग जा रहे हैं, तो ये एक्यूरेट डिस्टेंस नहीं बता पाता था, मतलब कोई चीज़ का एक्यूरेट, एक्यूरेसी इसमें नहीं था। इस कारण से इसको शिफ्ट कर दिया गया, किस शिफ्ट कर दिया गया किस चीज़ पे, यहाँ पे एसआई यूनिट पे। तो एसआई यूनिट क्या होता है, बहुत सारी चीज़ों का, जैसे लिक्विड को भी हम लोग मेज़र करते हैं तो उस चीज़ को किसमें करते हैं हम लोग, लीटर में करते हैं, मिली लीटर में करते हैं। वैसे ही डिस्टेंस का जो एसआई यूनिट होता है वो मेनली होता है क्या, मीटर, ठीक है। अब, अब आप लोग किलोमीटर मत सोचिएगा, किलोमीटर क्या होता है, किलो मतलब क्या होता है, किलो मतलब 1000 होता है। अब मीटर में 1000 से मल्टीप्लाई कर दिया और वो किलोमीटर बन गया। मिलीमीटर, ऐसे ही सबको शॉर्ट किया गया, शॉर्ट लिस्ट किया गया, सेंटीमीटर, तो ये सबको बांटा गया है। पहला एक बेसिक क्या लिया गया है, मीटर, और मीटर को किस चीज़ में बांटा गया है, मिली, ये मिली सेंटी में, डेका है, तो बहुत सारे अलग-अलग यूनिट्स होते हैं, ठीक है। लेकिन बेसिक एसआई यूनिट क्या है, वो है मीटर आपका डिस्टेंस का। अब आगे क्या है, unit unit of measurement which has fixed value which does not change from person to person, place to place is called standard unit. वही चीज़ मैं आपको बताया। अब होता क्या था कि कोई पतला आदमी है, उसका हाथ लंबा है, तो उसने उसी चीज़ को चार बित्ते में नापा। कोई मोटा आदमी है, उसका हाथ छोटा है, उसने तीन, उसने छः बित्ते में नापा। तो एक परफेक्ट एक्यूरेसी नहीं मिल रही थी उस चीज़ में। तो ऐसा चीज़ डिस्कवर किया गया कि कोई भी नापे वहाँ से वहाँ तक तो उतना ही चीज़ आए, उसी को स्टैंडर्ड यूनिट और एसआई यूनिट शॉर्ट फॉर्म में कहा गया है। अब आगे हम लोग कल देखेंगे, लेक्चर बहुत बड़ा हो जाएगा, ठीक है। आगे कुछ क्वेश्चंस भी है वो हम लोग कल करेंगे।